सो बच्चों क्वेश्चन नंबर 13 में आपको बोल रहा है girl weighing 25 kilogram stands on the floor. Okay students, तो ये अ गर्ल वेइंग जो लिखा हुआ है 25 किलोग्राम, तो ये गर्ल का क्या है, मास है, ठीक। ये देखिए ये एक फ्लोर है और इस तरीके से यहाँ पे एक गर्ल खड़ी हुई है, ये एक लड़की है इस तरीके से, ठीक। और इसका मास आपको गिवन है यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट्स, मास आपको गिवन है। मास कितना है, मास है इसका 25 किलोग्राम, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, कह रहा है कि she exert a downward force of 250 newton. पता है आपको ये क्या बात कर रहे हैं, आप ऐसे ग्राउंड पे खड़े हुए हो, ठीक, तो आप ग्राउंड के ऊपर या ये लड़की ग्राउंड के ऊपर 250 न्यूटन फोर्स लगा रही है। इस बात का क्या मतलब है, इस बात का मतलब मैं आपको बताता हूं। एक्चुअल में नेक्स्ट चैप्टर जो है ग्रेविटेशन वाला चैप्टर, उसमें आप पढ़ोगे वेट के बारे में। किसके बारे में पढ़ोगे, वेट के बारे में, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वेट होता क्या है, ध्यान से सुनिए। वेट होता है एक ऐसा फोर्स जिस फोर्स से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ खींचती है। भाई खुद सोचो ना, आप यहाँ पे क्यों खड़े हो, क्योंकि अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स आपके ऊपर लग रहा है, ठीक। तो अर्थ जितने फोर्स से आपको अपने सेंटर की तरफ खींचेगी उस फोर्स को ही हम क्या बोलते हैं, बॉडी का वेट बोलते हैं, ठीक। अब वेट कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला होता है जो नेक्स्ट चैप्टर में आप पढ़ोगे, मैं आपको बता देता हूं। वेट कैलकुलेट करने का होता है फॉर्मूला एम इंटू जी। एम क्या है, मास ऑफ द बॉडी, और जी क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब देखिए जी की वैल्यू होती है दो, यहाँ पर जी की वैल्यू होती है, एक तो होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इक्वेटर पे, और पोल्स पे अगर आप जाओगे तो जी की वैल्यू कितनी होती है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जस्ट मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूं, है ना, बताने को तो आंसर मैं डायरेक्ट बता दूं। इस क्वेश्चन में जो मास है वो कितना लिया गया है, 25 किलोग्राम, और जी की वैल्यू ली गई होगी 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो 25 इंटू टेन कितना आ गया होगा, 250 न्यूटन। और याद रखिएगा वेट भी एक तरीके का फोर्स होता है, मैंने आपको बताया ना, वेट भी एक तरीके का फोर्स होता है। कौन सा फोर्स, जिस फोर्स से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ खींचती है, अट्रैक्ट करती है, ओके। तो अब समझो जरा, ये लड़की ग्राउंड पे खड़ी है, यानी कि इस लड़की को 250 न्यूटन से अर्थ ने अपनी तरफ खींचा, ठीक। तो जब अर्थ ने इसको अपनी तरफ खींचा तो होगा क्या, ये देखिए ये ग्राउंड है और ये गर्ल है, तो गर्ल के पैरों के द्वारा, इसके जो दोनों फीट हैं, इसके पैरों के द्वारा ग्राउंड पे एक्शन लगाया जाएगा। कितने का भाई, अर्थ लड़की को ऐसे खींच रही है डाउनवर्ड डायरेक्शन में 250 न्यूटन से, तो लड़की के जो दोनों, लड़की की जो बॉडी है और जो फीट है, ठीक, फीट क्या करेगा, फीट 250, दोनों फीट, दोनों पैर के 250 न्यूटन से अर्थ को दबाएंगे ऐसे नीचे, यानी कि अर्थ का जो सरफेस है उस पर एक एक्शन आएगा, यस और नो। तो लड़की के जो पैर हैं उन्होंने क्या किया, अर्थ के सरफेस पे एक्शन किया 250 न्यूटन का। तो जब लड़की के पैर जो है फीट है, ये इसको अर्थ को इस तरीके से 250 न्यूटन से दबाएंगे तो अर्थ क्या करेगी बताओ, अर्थ इसके फीट को रिएक्शन देगी कि नहीं देगी, कितने का, उतने का ही, 250 न्यूटन का ही, करेक्ट। तो ये चीज है, ओके स्टूडेंट्स। तो यही चीज इन्होंने हमसे पूछी है कि a girl weighing 250, 25 kilogram stands on the floor, she exerts a downward force of 250 newton on the floor, what does the floor exert, what force does the floor exert on her, ठीक है।
फ्लोर जो है, जो सरफेस है, वो लड़की पे कितना फोर्स लगाएगा? तो जवाब है एक रिएक्शन फोर्स लगेगा लड़की के ऊपर, ये इस तरीके से, और वो कितना मिलेगा इसको? 250 न्यूटन, ठीक है। न्यूटन थर्ड लॉ से जितना एक्शन हुआ अर्थ के सरफेस के ऊपर, अर्थ का सरफेस लड़की को उतना ही रिएक्शन देगा, 250 न्यूटन का एक्शन रिएक्शन लॉ। ओके, तो ये देखिए according to Newton third law of motion, force, uh, floor exert a force of 250 newton on her in upward direction, ठीक है, डायरेक्शन भी बता दी हमने, ठीक है। ये लड़की का अगर देखिए, मान लीजिए ये लड़की से बहुत अच्छा नहीं समझ में आ रहा है, ये कोई ऑब्जेक्ट होता है ऐसे, ठीक, ये कोई ब्लॉक है और इस पे इस तरीके से रखा है, तो ये ब्लॉक इस सरफेस को कितने न्यूटन से, 250 न्यूटन से दबा रहा है नीचे, तो ये सरफेस भी इस ब्लॉक को एक रिएक्शन फोर्स देगा उतने का ही, कितने का, 250 न्यूटन का, लेकिन ऊपर की डायरेक्शन में। वेट लगा नीचे, रिएक्शन मिला ऊपर, वेट किसके ऊपर लगा, वेट लगा अर्थ के सरफेस के ऊपर, ठीक है ना, वेट लगा अर्थ के सरफेस के ऊपर, ठीक, और रिएक्शन किसको मिला, रिएक्शन मिला लड़की को या फिर जो ब्लॉक रखा है उसको। करेक्ट, एक्शन रिएक्शन लॉ याद रखिएगा, एक्शन रिएक्शन एक ही बॉडी पे नहीं लगते हैं, टू डिफरेंट बॉडी पे लगते हैं। एक्शन मिला सरफेस को, सरफेस को, सरफेस को, अर्थ के सरफेस, रिएक्शन मिला गर्ल को, तो एक्शन रिएक्शन फोर्स दोनों अलग-अलग बॉडीज पे वर्क करते हैं, याद रखिएगा। ओके, नोट कर लीजिए।